उत्राखंड के सभी जिलों को सरकारी यूजना का लाब देने के लिए सरकार लगातार प्रयासरत है इसी कड़ी में जमीनी हकीकत जानने दैनिक भास कर पहुंचा रुद्रपर जहां हमारे संबादाता ने बात की उधम सिंगनगर के सीडियो यानि मुख्य विकास अधिकारी आशीश भढ़गई से चलिए सुनते हैं आशीश भढ़गई की जुबानी किसको मिला कितना लाब स्वागत है दैनिक भास कर में आपका इस पकत हम हैं उदम सिंगनगर के जिला मुख्यालय रुद्रपूर और विकास भावन में सीडियो साब के आपिस में यहां पर माननिया मुख्यमंत्री जी का ग्रह जनपत होने के नाते विविन सरकार की जो योजनाये उनको निरंतर गति दी जा रही है और तमाम अधिकारी सीडियो साब के नित्रतों में सभी पात्र लोगों को उन योजनाओं का लाब दिलाने के लिए एक जुट होकर के द देनिवास करें सर्फफ नयां जिस तरह से राज्य सरकार की यह योजनाओं और चुकि यहां पर माननिया मुख्यमंत्री जी का ग्रह जनपत है इस पर अब तक सर आपके कारेकाल में कितनी योजनाओं कैसे शंचालित हो रही है पात्रों लोगों को किस तरह से यह सारी मुख्यमंत्री स्वरोजकार योजना है, मुख्यमंत्री स्वरोजकार योजना नाइनो है, वो भी संचालिप की जा रही है इसके अत्रित जो है परेटन से रिलेटड जैसे वीर चन सिंग अडवाली परेटन स्वरोजकार योजना है, वो संचालिप की जा रही है और दिन दियार उपाद्ध है, वो मुस्टर योजना है, वो भी संचा रिष्की जा रही है इदिन में जो सवरजग्याल पर योजना है, उद्धेशी ही है कि ज्यादा सज्यादा लोग रहे हैं इसका लाब लें क्योंकि इसमें अच्छी सबसेटी मिलती है तो इस लाब से वो अपना एक स्वरजगाल जनरेट करी सकते हैं साथ ही साथ और लोगों को भी अपने साथ जो लोग है जो टीम है उनको भी इंप्लॉइमेंट पूंटे सकते हैं तो ये कारवाई इसमें की जा रही है इसके अधरिक जैसे PME GP है परधान मंतरी फ्राइमेंट जनरेशन प्रोग्राम तो उसमें भी काफी आवेदन आते हैं उसका भी लोग लाफ देख रहे हैं एक सब्सक्राइब इसके सद्ध हमेंट की एक कारा है इसके अधरिक जैसे हमादओ शेख प्लैक्शिप कारिक्रम होते हैं जैसे मैंन और और नेल्ख में काफी महिलÁ है तो ये थी सरकार की कुछ ऐसे योजनाएं जिसने लोगों को बनाया है आत्मनिर्भर और दिया स्वाभिमान से जीने का होसला जिसके लिए लाभारती अभी भी कर रहे हैं सरकार का आभार